नमस्कार देश के प्रधान मंत्रे अगर किसी जीले के दौरे पर जाते हैं तो हफ्तों पहले से ही पुलिस प्रशा संचोकन न हो जाता है और तयारियार शुरू कर देता है कुछ ऐसा ही हाल वारणसी में भी था जब गुरुवार को ही पिया मोधी के साथ साथ सूबे के मुख्य मंत्री योगी आदितनात और राजपार अनंदी पैन पतेल जैसी बड़ी बड़ी हस्तियां जिले में मौजू थी अब पिया मोधी का ये दौरा वैसे तो देखिए महस पांच घंटे का था लेकिन जब तक वो वारनसी में थे पूरा पोलिस महकमा भागम भाग में लगा रहा जिले के कमिश्णर इस सतिश गणिश की तो हालत ऐसी हो गई थी कि भई वो कमिश्णर होने के बावजूत सारेन वाली चार पहियां से नहीं बलकि बाइक से ही दौर भाग करते दिये क्योंकि उन्हे के ऊपर पीयमोदी समें तमाम हस्तियों की बहारी सुरक्षा की जिम्मेदारी जोची है तो जिले में दर्जुन और वी वी आईपी एक स्ताथ मौझू थे और ऐसे में पुलिस कमिशनर सतिश गनेश के लिए भी उनकी सुरक्षा की जिम्यदारी समालना किसी चुनोती से कम नहीं था तेश तरार आईपेस अफसर सतिश गनेश ने इस जिम्यदारी को पखुबी अंजाम दिया इस वरान एक वक्त ऐसा भी आया जब सीपी सतिश गनेश को फैंटम दस्ते की बाइक पर ही सवार होकर उद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर पहुँशना पड़ा दरसल वारने से पहुँचे पियमोधी का हेलिकॉप्टर सबसे पहले बियेच्चू परिसर के हेलिपैड पर उत्रा जहां उन्होंने एक कारिक्रम को संबोधित किया और फिर वहां से पियमोधी का हेलिकॉप्टर संपूर्णा नंत संस्क्रिक विश्य विधाले परिसर में बने हेलिपैट के लिए रवाना हुआ जहां से कार पर सभार होकर पियो मोदी को रुद्राख्ष कनवेंशन सेंटर का उधातन करने के लिए जाना था यानी कमिशनर सतिश गनेश के पास ज्यादा समय नहीं था उन्हें पियम मोदी से पहले रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर पहुँच कर सुरक्षा की जिम्मेदारी सम्हालनी थी और ऐसे में पुलिस कमिशनर सतिश गनेश ने भी मौके की नजाकत को समझते हुए डाइल 112 के फैंटम दस्ते की बाइक से ही कन्वेंशन सेंटर जाने की बात कहीं तो मौके पर मौझूद पुलिस कर्मी सकते में आ गए लेकिन कमिशनर का आदेश भला कौन टालता तो रख बाइक हाजर हुई और कमिशनर सतिश गनेश बाइक पर ही फराटा भर कर पियमोधी से पहले ही कन्वेंशन सेंटर पर पहुँच गें तो इस दोरान कमिशनर के माथद भी बाइक से ही उनके साथ चल दिये और पीछे-पीछे कमिशनर की कार भी आ रही थी कमिशनर के कमिशनर सेंटर पहुँचने के कुछी देर बाद पियमोधी का काफिला भी पहुँच गया तब जाकर पोलिस कर्मियों ने राहत की सास ली कमिशनर सतिश गनेश की हो रही तारीफ तो पियमोधी समेत तमाम वी वी आईपी की सुरक्षा के लिए कमिशनर सतिश गनेश ने जिस तरह से फूर्ती दिखाई सोशल मीडिया पर उनकी ज्यम कर तारीफ हो रही है ट्विटर यूजर संतोश कुमार श्रमा ने लिखा ये वारनसी के पोलिस कमिशनर है जो ड्यूटी के लिए प्रोटोकॉल को किनारग कर बाइक से निकल पड़े बागी आईपीस भी कुछ सबग लें एलियन के मानसिक्ता से नहीं इंसानियत के मानसिक्ता से कोई एस सतिश गनेश बनता है अनुप शुकला नाम के एक ट्विटर यूजर ने लिखा ये है जिम्यदारी गर्व है हमें पुलिस कमिशनर वारनसी एस सतिश गनेश पर प्रधान मंत्रे को बियेक्चू हैलिपैट से विदा किया और फिर समय की कमी को देखते हुए कमिशनर बाइक पर सवार होकर रुदराक्ष पहुँशने के लिए निकल पड़े इसके साथ ये साथ ट्विटर यूजर हमानशोत्र पाठी ने लिखा है फर्ज निभाने में नहीं कोई भी एगो पीम का कारेकरम सफल बनाने के लिए बाइक पर ही सवार होकर रुदराक्ष कन्वेक्शन सेंटर पहुँशने कमिशनर ट्विटर यूजर आश्यतोष पाठक लिखते हैं तीस सेकेंड के वीडियो को बहुत ध्यान से देखना चाहिए संपून भारत वास्यों को मोटर साइकल की सवारी कर रहे हैं पनारस के पोलिस कमिशनर सतिश गनीजी बीएचू हैलिपैट से रुदराक्ष कन्वेक्शन सेंटर पहुशना था और वो भी मोदीजी से पहले गूड जॉब सर हेमत दिवारी नाम के ट्विटर यूजर ने कहा यह है वारानसे के पोलिस कमिशनर सतिश गनेश पीम के बीएचू हैलिपैट से रुदराक्ष कन्वेक्शन सेंटर प्रस्थान करते ही कमिशनर ने कम समय में पीम के पहुँचने से पहले लिया बाइक का सहरा और फूरे प्रोटोकॉल के साथ किया पीम नरिंद्र मोदी का रुदराक्ष कन्वेक्शन सेंटर पर स्वागत ट्विटर यूजर विनिद गुपता कहते हैं यूपी पोलिस में एक IPS अफसर ऐसा भी वारनेसी के पोलिस कमिशनर सतिश गनेश ने बाइक से रुदराक्ष कन्वेक्शन सेंटर पहुचे तो कमिशनर इस सतिश गनेश ने अपना फर्स निभाने के लिए बिना किसी एगो के ही जिस तरह से बाइक पर सवारी की उसे देखकर हर कोई उनकी तारीफ कर रहा है लोग तो यहां तक कह रहे हैं कि भई IPS सतिश गनेश से दूसरे IPS अफसरों को भी सबक लेना चाहिए बहराल फर्स के लिए IPS सतिश गनेश ने जिस तरह का ज़स्वा दिखाया है उस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रू बताईएगा